तो गाइस आज मैं जिस एनिमे को एक्सप्लेन करने वाला हूँ वो anime one of the best anime है, क्योंकि इस एनिमे में रोमांस, कॉमेडी, फैंटेसी, एक्शन सब कुछ कूट कूट के भरा है। आशा करता हूँ ये एनिमे आप लोगों को पसंद आएगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो एनिमे की शुरुआत में हमें एक लड़की को दिखाई जाती है जो कि जंगल के अंदर बहुत सारे हर्ब्स को ढूंढ रही होती है एंड इस लड़की का नाम है शिरायुकी। शिरायुकी औषधि बनाने की काम करती है, बोले तो मेडिसिन। शिरायुकी कहती है ये रास्ता मैंने चूज की है, मैं इससे पीछे नहीं हटूंगी। फिर हमें दिखाया जाता है कि शिरायुकी का पूरा शहर को। फिर हमें शिरायुकी के लंबे लंबे बालों को दिखाया जाती है जो कि बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही थी देखने में। एंड अगले दिन में हमें एक प्रिंस को दिखाया जाता है जो कि इस शहर का ही है। इस प्रिंस का नाम है प्रिंस राजी। राजी कहता है इस शहर में सबसे ज्यादा खूबसूरत मैं हूँ, लेकिन लड़की में कहता है इस शहर में एक लाल बालों वाली लड़की है जिसका नाम है शिरायुकी, वो बहुत ज्यादा खूबसूरत है। अब अगले दिन में हमें शिरायुकी को दिखाई जाती है जो कि काम कर रही थी एंड उसके बाजू में उसकी ग्रैंडमा बैठी हुई थी। उसकी ग्रैंडमा कहती है कि मैं बस इधर आती हूँ तुम्हारे लाल बालों को देखने के लिए, काश तुम्हारे दादाजी आज जिंदा होती तो कितना ज्यादा खुश होती क्योंकि तुम इतने अच्छे हर्बलिस्ट जो बन चुके हो। इधर शिरायुकी अपनी ग्रैंडमदर को देखे जा रही थी। फिर दादी माँ कहती है ठीक है मैं आती हूँ। फिर वो ग्रैंडमदर से चली जाती है। फिर हमें दिखा जाता है कि दोबारा से दरवाजे को कोई ठकठका रहा था एंड शिरायुकी उसको welcome करती है। शिरायुकी देखती है कि दरअसल वो नाइट है जो कि इस किंगडम का ही है। वो नाइट शिरायुकी को कहती है मैं इधर आया हूँ तुम्हें ले जाने के लिए क्योंकि ये प्रिंस राजी का ऑर्डर है, क्योंकि प्रिंस राजी चाहता है कि तुम उसका वाइफ बनो। इधर शिरायुकी बहुत ज्यादा चौंक जाती है। शिरायुकी कहती है कि मैं इतना एक कॉमन लड़की हूँ, मुझसे प्रिंस को क्या मतलब है। तब वो नाइट कहता है तुम्हारा ये जो रेड बाल है ना ये प्रिंस को बहुत ज्यादा पसंद आया है। वो नाइट ये भी कहता है कि तुम्हारे लिए ये अच्छा है कि तुम ये ऑफर मान लो। एंड हमें अगले सीन में शीशे में देखती है एंड वो अचानक से अपनी जो रेड हेयर है ना उसको काट देती है एंड कहती है ये सब तुम्हारे वजह से ही हुआ है, ये सब तुम्हारी गलती है। फिर हम देखते हैं कि वो कटे हुए रेड हेयर को वो एक रिबन से बांध के उधर रख जाती है। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी अपने आप को छुपा के एक घोड़े गाड़ी के ऊपर बैठ जाती है। फिर हम देखते हैं कि वो उधर से उतर के जंगल के अंदर जाने लगती है। आगे जाते जाते वो जाती है एंड इधर रात भी हो चुकी थी, इसी कारण वो नींद आ जाती है उसे एंड वो उधर ही सो जाती है। अब हमें नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जिधर शिरायुकी का अब नींद टूट चुका है, लेकिन तभी हम देखते हैं कि एक लड़का उस दीवार को क्रॉस करके जंप लगाने की कोशिश कर रहा था। उसे देख के शिरायुकी बहुत ज्यादा चौंक जाती है एंड इधर हम देखते हैं कि ये लड़का शिरायुकी को नोटिस कर लेती है, इसी कारण उसका पैर उस दीवार में अटक जाता है नीचे धड़ाम से गिर जाता है एंड गाइस इसी कारण से उसके हाथ में बहुत ज्यादा चोट लग जाता है। तभी उधर और दो लोग आ जाता है एंड ये दोनों उसके साथ ही आया हुआ है। तभी ग्रीन हेयर वाला लड़का कहता है जेन तुम तो मुझे जानती हो, मैं हूँ मित्सुहिडे। तभी हमें पता चलता है कि इस व्हाइट हेयर वाले लड़के का नाम है जेन एंड ये ग्रीन हेयर वाले लड़के का नाम है मित्सुहिडे। इधर शिरायुकी इन तीनों को देख के पीछे से धीमे धीमे भागने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जेन उसे रोक लेता है। जेन कहता है कि तुम किधर जा रही हो। फिर जेन शिरायुकी के पास जाता है। जेन कहता है तुम इधर क्या कर रहे हो एंड अपने बालों को ऐसे ढक के क्यों रखे हो। तभी हम देखते हैं कि जेन अपनी तलवार की मदद से शिरायुकी के सर पे जो कपड़ा था ना उसे हटा देता है एंड उसे देख के बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है कि शिरायुकी के हेयर की कलर रेड है लगी है। इसी कारण वो अपने बैग से कुछ निकालने की कोशिश करती है, लेकिन इधर जेन कहता है क्या कर रहे हो तुम, बैग से क्या निकालने की कोशिश कर रहे हो, कहीं जहर तो नहीं है ना। तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी अचानक से जेन की तलवार को पकड़ के अपनी हाथ में थोड़ा सा चोट लगा देती है एंड अपनी बैगों में से अपनी दवाई को निकाल के अपनी हाथों पे लगा देती है एंड कहती है कि मैं मेरे साथ कोई जहर वगैरह नहीं रखती हूँ। यह बात सुन के इधर मित्सुहिडे हंसने लगता है एंड इधर जेन भी अचानक से हंसना शुरू करता है। जेन कहता है क्या तुम मेरे हाथ में भी दवाई लगा दोगी? अगले दिन तुम्हारे किंगडम के प्रिंस बहुत ज्यादा घटिया है, वो ऐसा कैसे कर सकती है कि वो किसी लड़की को जबरदस्ती अपने साथ रखना चाहती है। शिरायुकी कहती है कि वो मेरे लाल बालों से प्यार करती है, इसी कारण मैं मेरे लाल बालों को काट के उसे दे आई हूँ, आशा करता हूँ कि उसे अभी तक वो मिल भी चुकी होगी। ये बात सुन के जेन बहुत ज्यादा ही हंसने लगता है। जेन कहता है कि तुम अच्छा किया कि तुम उधर से भाग आई हो एंड ये जो कलर है ना इसका भी मीनिंग होता है, तुम्हारे बालों की कलर रेड है, रेड मतलब फेट। इधर जेन का बातें सुन के शिरायुकी कहती है कि तुम तो बहुत अच्छे अच्छे बातें करते हो, कुछ टोकरी रखा हुआ है। हम देखते हैं कि अगले सीन में दरअसल मैं ये एप्पल अभी तक रख दिया होता। ये बोल के अचानक से जेन नीचे बेहोश होकर गिर जाता है। ये देख के शिरायुकी बहुत ज्यादा चौंक जाती है। फिर वो उस एप्पल को अच्छे से जांच पड़ताल करती है एंड उसे पता चलती है कि इस एप्पल के अंदर जहर है। ये बात सुन के किकी कहती है कि क्या तुम इसका इलाज कर सकती हो? शिरायुकी कहती है कि हाँ शायद मैं कर सकती हूँ। फिर हम देखते हैं कि अचानक से उधर उस डोर से वो वाला नाइट आ जाता है। वो नाइट कहता है कि लगता है कि ये एप्पल शिरायुकी की जगह कोई और ने खा लिया। इस नाइट को देख के शिरायुकी बहुत ज्यादा डर जाती है एंड चौंक जाती है। नाइट कहता है कि अगर तुम्हें इस जहर का एंटीडोट चाहिए है तो तुम्हें प्रिंस राजी के पास जाना होगा। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी प्रिंस राजी के साथ है। प्रिंस राजी शिरायुकी को बहुत ही अच्छी से देखने लगती है एंड कहती है कि तुम तो बहुत ज्यादा ही खूबसूरत हो। शिरायुकी कहती है कि लेकिन एंटीडोट का क्या हुआ? तब प्रिंस राजी कहता है कि मैं तुम्हें एंटीडोट तो दे सकता हूँ, बट तुम इधर से भाग गए थे तब मेरा बहुत ज्यादा बेइज्जती हुआ था। अगर तुम्हें वो एंटीडोट चाहिए तो तुम्हें मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट करना होगा ताकि मेरा इज्जत दोबारा से वापस आ जाए। शिरायुकी कहती है नहीं, ये सरासर गलत है तुम्हारा प्रपोजल। ये बात सुन के राजी कहता है तुम क्या चाहते हो कि मैं उसे एंटीडोट दूं या फिर और एक एप्पल भेज दूं? ये बात सुन के शिरायुकी जेन के बातों को याद करने लगती है एंड वो बहुत ज्यादा उदास हो जाती है। तभी हम देखते हैं कि उधर दरवाजे को एक लात मार के जेन आ जाता है एंड वो बहुत ज्यादा गुस्से में था। जेन को देख के इधर का जो नाइट था ना वो आ जाता है जेन के साथ लड़ाई करने के लिए, लेकिन जेन उसे एक फटका मारता है तलवार से एंड उधर ही उसका काम तमाम हो जाता है। इधर शिरायुकी जेन को देख के बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है, लेकिन इधर राजी का तो भाई पूरा काम तमाम हो चुका था, बहुत ज्यादा डर जाता है। शिरायुकी आके जेन से पूछती है तुम ठीक तो हो ना? जेन कहता है कि मेरा हाथ बिल्कुल ठीक है, लेकिन शिरायुकी कहती है तुम्हारा बॉडी कैसे काम कर रही है, तुमने तो जहर वाला एप्पल खाई थी। जेन कहता है कि मुझे जहर की आदत है, लेकिन तभी राजी मैं उसे ले आ सकूं। जेन कहता है कि तुमसे और होगा ही क्या। ये बात सुन के राजी कहता है कि तुम्हें तमीज से बात करना चाहिए, तुम्हें पता नहीं है कि मैं कौन हूँ। तभी जेन कहता है excuse me, first prince of Tanbarun prince Raji.
जेन का ये बात सुन के राजी शॉक्ड हो जाता है। फिर जेन अपनी तलवार को निकाल के उसे एक सिंबल दिखाता है एंड सिंबल को देख के राजी कहता है कि तो मैं इसे पहचानता हूँ। फिर गाइस हम लोग देखते हैं कि उधर किकी एंड मित्सुहुडे भी आ जाती है। जेन कहता है मैं सेकेंड प्रिंस हूँ क्लैरिनेस किंगडम का। ये बात सुन के शिरायुकी बहुत ज्यादा चौंक जाती है। शिरायुकी कहती है प्रिंस, एंड इधर राजी का तो पूरा फट जाता है जेन का नाम सुन के। इधर शिरायुकी दौड़ते हुए आती है, जेन को कहती है कि तुम्हें पता है ना कि मैं इसे हैंडल कर सकती हूँ। जेन कहता है कि बात वो नहीं है, बात यह है कि उसने दूसरे किंगडम के प्रिंस को जहर दिया है। राजी कहता है कि तुम्हारे पास तो कोई सबूत नहीं है ना कि मैंने तुम्हें जहर दिया है। इधर किकी एंड मित्सुहिडे कहता है कि हम लोग ऑफिशियली इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, तुम्हें तो पता ही है, है ना। इधर जेन राजी के पास आता है। जेन कहता है चलो एक सौदा करते हैं, मैं तुम्हें बख्श दूंगा। सौदा ये है कि तुम शिरायुकी को जाने दो एंड इसके बदले मैं ये जो घटा है ना ये किसी को नहीं बताऊंगा। लेकिन राजी उसके बातों को एक्सेप्ट नहीं करना चाहता है। फिर जेन अपनी तलवार को निकलता है एंड वो उसको देख के डर के नीचे गिर जाता है। जेन शिरायुकी को देख के कहती है कि शायद तुम्हें कुछ कहना है, है ना, इससे ज्यादा अच्छा वाला मौका तुम्हें कभी नहीं मिल सकती है। तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी एक एप्पल को ले जाती है एंड कहती है कि तुम बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी हो, ये लो ये एप्पल खा लो। एंड इधर उसको देख के जो राजी बहुत ज्यादा डर जाता है। शिरायुकी सीरियस होकर कहती है कि ये अच्छा होगा कि तुम जेन को वो एंटीडोट दे दो के जा रहा होता है। एंड इधर घर में दिखाया जाता है कि प्रिंस जेन एंटीडोट पी रहा होता है, लेकिन इधर शिरायुकी बहुत ज्यादा दुखी लग रही थी देखने में। शिरायुकी कहती है thank you मुझे मदद करने के लिए एंड वो ये भी कहती है मुझे माफ करना, मेरी वजह से तुम्हें इतना ज्यादा मुश्किलें झेलनी पड़ी। जेन कहता है कि मुझे एक रेड एप्पल से जहर लगा था, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। इधर किकी कहती है कि हाँ इधर तुम्हारी कोई गलती नहीं है, हमारा ये कर्तव्य है कि हम जेन को ठीक ठाक देख के रखे। फिलहाल आप देखते हैं कि जेन शिरायुकी के पास जाती है एंड कहता है तुम्हें पता है ना मैं तुम्हें जंगल में क्या कहा था, हम दोनों का मुलाकात हुआ है शायद कुछ अच्छा होने के लिए, शायद यही किस्मत चाहता है। शिरायुकी कहती है क्या मैं खुद की किस्मत खुद चुन सकती हूँ? जेन कहता है कि हाँ मैं भी वही कर रहा हूँ एंड मुझे रोकने वाला कोई नहीं है। फिलहाल आप देखते हैं कि जेन खड़ा हो जाता है एंड अपने हाथों को शिरायुकी की तरफ बढ़ाता है। जेन कहता है तुम्हारा जवाब क्या है? इधर शिरायुकी जेन की तरफ देखते रहता है एंड कहता है कि शायद ये मेरी कहानी है एंड मैं इस कहानी के अंदर सारे पन्नों को बदलते हुए देख सकती हूँ एंड शायद मैं अपनी रास्ता खुद चुन सकती हूँ। तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी जेन को हाथों को पकड़ लेती है एंड कहती है कि शायद ये ही मेरी किस्मत है। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि शिरायुकी दो ऑमलेट कर रही थी, तभी उधर वो आंटी आ जाती है। आंटी बोलो या फिर ग्रैंडमा जो भी बोल सकते हो। वो ग्रैंडमा कहती है मैं तुम्हारे लिए ब्रेड लाई हूँ। फिर वो शिरायुकी का बनाया हुआ वो ऑमलेट को स्मेल करने लगती है एंड कहती है कि ये तो बहुत ज्यादा ही टेस्टी लग रही है एंड ये तुम्हारे स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छी है। फिर हम लोग देखते हैं कि शिरायुकी अचानक से खड़ी हो जाती है एंड वो कहती है कि ये शहर मैंने चूज किया है एंड साथ ही साथ मैंने मेरी रास्ता भी चुन लिया है। अब आगे देखते हैं कि शिरायुकी कहीं तो जा रही थी रास्ते से एंड उसके हाथ में एक पेपर भी थी। फिर कुछ देर बाद हम लोग देखते हैं कि शिरायुकी एक शॉपकीपर से कहती है क्या मुझे इधर जॉब मिल सकती है? तब वो शॉपकीपर उसे कहती है तुम्हारी बालों की कलर बहुत ही अजीब है। तभी उस शॉपकीपर को एक लड़की टक्कर मार के कहती है अरे तुम ये सब क्या कर रहे हो? तब शिरायुकी एक बच्चे को नोटिस करती है जो कि उधर हाफ खरीद रहा था। शिरायुकी कहती है क्या ये आप लोगों का रेगुलर कस्टमर है? तब ये आदमी कहती है दरअसल ये इस किंगडम में बहुत ज्यादा फेमस है एंड बहुत अच्छा हर्बलिस्ट भी है। शिरायुकी कहती है ये किंगडम बाकी किंगडम से आगे है मेडिकल के मामले में, मुझे भी बहुत कुछ सीखनी है। तभी ये शॉपकीपर शिरायुकी को एक पेपर देती है एंड वो कहता है कि तुम चाहो तो इस लड़के के अंडर में काम कर सकते हो, वो भी कैसल के अंदर। तभी हम देखते हैं कि वो लड़का उधर से जाने लगता है एंड शिरायुकी बस इस लड़के को देखे जा रही थी। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी कैसल के बाहर आ जाती है एंड उधर दो गार्ड खड़ी थी। तभी एक नाइट शिरायुकी से कहती है आपका बालों की कलर रेड है जो कि बहुत ही अच्छी है। तभी दूसरे नाइट आके इस नाइट को चुप कराता है एंड वो नाइट कहता है कि आपकी बालों की कलर रेड है, इसका मतलब आप मिस शिरायुकी हो, हमें प्रिंस ने आपके बारे में बताया था। गाइस तभी हम देखते हैं कि उधर दीवार को ढके जेन आ चुका है। शिरायुकी कहती है कि तुम इधर क्या कर रहे हो जेन? जेन कहता है कि मैं तो बस एक्सरसाइज कर रहा था। वाह बेटे वाह वाह वाह, क्या बात है। तब जेन पूछता है कि तुम इधर क्या कर रहे हो, जिस पे शिरायुकी कहती है तुमने तो मुझे कहा था कि तुम तुम्हारे पूरे शहर को मुझे घुमाओगे। तब जेन कहता है कि एक काम करो अभी चलते हैं तुम्हें घुमाने के लिए। एंड इन दोनों को ऐसे बातें करते हुए देख के इधर के जो दो गार्ड था वो लोग बहुत ज्यादा शर्माने लगता है। जेन इन दोनों गार्ड को कहता है कि इस बारे में तुम दोनों किसी को कुछ मत बताना। अब अगले दिन हम देखते हैं कि जेन एंड शिरायुकी एक गाड़ी में बैठ के जा रहा था, जिधर शिरायुकी कुछ न कुछ अपने डायरी में लिख रही थी। इसी कारण जेन कहता है तुम इधर क्या लिख रही हो शिरायुकी? शिरायुकी कहती है दरअसल मैं हर्ब्स के बारे में इधर लिख रही हूँ, मुझे बहुत कुछ सीखनी है इधर। जेन कहता है कि ठीक है एक काम करो, कल तुम मेरे साथ माउंटेन में चलो। एंड ये बात सुन के शिरायुकी बहुत ज्यादा खुश हो जाती है एंड उसे thank you कहती है। तभी उधर एक बच्ची कहता है मोम मोम देखो ना इसकी बालों की कलर कितना अजीब है। तब शिरायुकी अपने बालों को उसकी तरफ बढ़ा के कहती है ये बिल्कुल रेड शाइनी एप्पल की तरह लग रहा है, है ना। एंड उसका ये बात सुन के वो बच्चा बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। फिर हमें अगले सीन में दिखाया जाता है ये दोनों एक सी पोर्ट के सामने आ जाता है एंड इसे देख के शिरायुकी कहती है ये तो बहुत ज्यादा ही बड़ा है। तब जेन कहता है हाँ ये बड़ा है क्योंकि इधर बहुत सारे कंट्री का शिप्स आता रहता है। तभी उधर एक आदमी आ जाता है एंड वो जेन से कहता है क्या आज वाइन चाहिए आपको? तब जेन कहता है नहीं आज नहीं चाहिए। तब शिरायुकी कहती है कि ये आदमी था कौन? जेन कहता है कि ये एक मर्चेंट है जो कि वाइन बेचता है एंड मैं अक्सर इससे वाइन खरीदता हूँ अपने सोल्जर के लिए। शिरायुकी कहती है अच्छा ऐसी बात है, लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि तुम हमेशा कैसल से बाहर क्यों रहते हो, क्योंकि प्रिंस राजी तो कभी कैसल से बाहर ही नहीं निकलता है। राजी को जो कुछ भी चाहिए था सब कुछ उसे कैसल में मिल जाती थी। जेन कहता है कि हाँ मुझे पता है, तुम्हें याद है तुमने मुझे कहा था कि ये शहर तुम्हें बहुत अच्छा लगा है, ठीक मुझे भी ये शहर बहुत ज्यादा ही प्यारा है, इसी कारण मैं इस शहर की हर एक कोने कोने को एक्सप्लोर करता रहता हूँ। तब शिरायुकी कहती है कि हाँ मुझे भी इस शहर की हर एक हब्स को ढूंढनी है, उसके ऊपर रिसर्च करनी है, इसीलिए मुझे लगती है कि हम दोनों काफी ज्यादा एक जैसे ही है। तभी हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जो कि शिरायुकी को देख रहा था। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी को जेन बाय बाय कह रहा था क्योंकि शिरायुकी एक जहाज में बैठ के कहीं तो जा रही थी। तभी उधर दो आदमी कहता है कि उस लड़के का बाल देखो बहुत ज्यादा अजीब है, मुझे लगता है कि इससे हमें अच्छा खासा पैसा मिल सकता है। एंड ये बात सुन के जेन अपनी तलवार को बाहर निकालता है एंड इसे देख के ये आदमी बहुत ज्यादा ही डर जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि शिरायुकी जंगल में आ चुका है, जिधर वो तरह तरह के हब्स को देख रही थी। तभी अचानक से पीछे से शिरायुकी को कोई आवाज देती है एंड ये सुन के शिरायुकी बहुत ज्यादा डर जाती है। तभी हम देखते हैं कि अचानक से वो लड़का आके शिरायुकी को मार के बेहोश कर देती है। एंड गाइस ये वो लड़का था जो कि कुछ देर पहले हमने देखा था। इस साइड में हमें देखा जाता है कि जेन एंड मित्सुहिडे दोनों तलवारबाजी कर रहा था, जिधर जेन मित्सुहिडे को हरा देता है एंड इधर किकी इन दोनों को देख रहा था। तभी कुछ देर बाद जेन कहता है बहुत टाइम हो चुका है, पता नहीं अभी तक शिरायुकी वापस क्यों नहीं आया। जेन कहता है कि ठीक है कोई बात नहीं, मैं खुद जाके उसे ले आऊंगा। फिर वो उधर से जाने लगता है। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि शिरायुकी का होश आ चुकी है। वो देखती है कि उसकी हाथ पैर कोई बांध के रखी है एंड वो एक रूम में बंद है। तभी हम देखते हैं कि उधर ये वाला लड़का आ जाता है। शिरायुकी कहती है कि तुम मुझे इधर क्यों लाए हो? तब ये लड़का कहता है कि तुम्हें इधर लाया गया है एक कारण की वजह से, वो है तुम्हारे इस हेयर। शिरायुकी कहती है क्या आप तुम मुझे बेचने वाले हो? तब ये लड़का कहता है नहीं, पहले तो मैं तुम्हारे इस बालों को ग्रो होने दूंगा, जब ये पूरा ग्रो हो जाएगा तब मैं देखूंगा, तब तक के लिए तुम इधर रहो। फिर हम देखते हैं कि इधर जेन उस आंटी के घर पे जाता है एंड पूछता है कि शिरायुकी किधर है, लेकिन वो आंटी कहता है कि कल से शिरायुकी मुझसे मिलने के लिए नहीं आया, पता नहीं क्या हुआ। इधर हम देखते हैं कि ये लड़का शिरायुकी को घूर रहा था। फिर वो शिरायुकी के लिए कुछ खाना ले आता है, लेकिन शिरायुकी अपने सिर की मदद से उस जगह को टक्कर मार के गिरा देता है, इसी कारण खाना भी गिर जाता है। एंड इधर हम देखा जाता है कि वो लड़का भी नीचे गिर जाता है। एंड इधर शिरायुकी भागना शुरू करती है। वो बहुत ज्यादा भागते हुए इधर उधर जाने लगती है, लेकिन उधर रास्ता नहीं दिखती है। आखिरकार उसे एक रास्ता मिलती है, लेकिन वो लॉक था। तभी पीछे से वो लड़का कहता है क्या तुम्हें ये चाबी चाहिए? तब शिरायुकी उसे देख के कहती है कि ये इतना जल्दी उधर कैसे पहुंच गया। तब वो लड़का कहता है कि अगर मैं तुम्हें चाबी दे भी दूं ना तो तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कि असली दौर कौन सा है। इधर शिरायुकी कहती है कि मुझे पता है कि मुझे किधर जाना है, तुम्हें मदद करने की जरूरत नहीं है एंड तुम मेरे पीछा छोड़ दो, किसी और को पकड़ लो बेचने के लिए। तभी हम देखते हैं कि वो लड़का दोबारा से शिरायुकी के पीछे करने लगता है उसे पकड़ने के लिए। फिर हम देखते हैं कि शिरायुकी भागते भागते एक डेड एंड पे आ जाती है एंड वो अपनी बैगों में से कुछ सामान निकाल के कुछ बना रही थी। इधर हमें दिखा जाता है वो लड़का उधर आ जाता है एंड वो कहता है तो तुमने फाइनली गिव अप कर ही लिया है। लेकिन शिरायुकी अपने पीछे में कुछ छुपा रही थी। वो कहती है कि इतना जल्दी नहीं है। तब हम देखते हैं कि शिरायुकी एक बल्ब को दीवार पे मार देता है एंड उसके कारण से उधर धुआं धुआं होने लगती है एंड ये लड़का अचानक से उधर बेहोश हो जाती है। इधर शिरायुकी भागते भागते सीढ़ी के ऊपर जाने लगती है। वो सोचती है कि वो इधर उधर जा रही थी ऊपर की मदद से, शायद इधर कोई रास्ता होगी। फिर वो देखती है कि उसके सामने एक खिड़की है। इधर शिरायुकी जब भी उस खिड़की को खोलती है वो देखती है कि वो बहुत ज्यादा ऊंची है, लेकिन वो हिम्मत करके नीचे कूद जाती है एंड वो धड़ाम से नीचे गिर जाती है एंड उधर वो लड़का भी आ जाता है मशाल को जला के। तभी शिरायुकी दोबारा से भागने की कोशिश करती है, लेकिन ये लड़का उसे पकड़ लेती है एंड वो कहती है कि तुम भागने की क्यों कोशिश कर रहे हो, अगर तुम इधर से भाग के बाहर भी चले जाओगे ना तो कोई दूसरा तुम्हें पकड़ लेगा, इससे अच्छा तुम काम करो कोई रॉयल या नोबेल के पास रहो ताकि तुम्हें कोई तंग ना कर सके, तुम्हें पकड़ ना सके एंड तुम सेफ्टी से रहो। लेकिन शिरायुकी कहती है कि बिल्कुल भी नहीं। ये बात सुन के ये लड़का गुस्सा हो जाता है एंड अपनी मशाल से जैसे ही वो शिरायुकी के ऊपर आक्रमण करने वाला था तभी उसके ऊपर बहुत तेजी से एक तलवार आ रहा था एंड वो तलवार उस मशाल को बहुत ज्यादा ऊपर ले जाता है। तभी ये बंदा भी अपना तलवार निकालता है एंड लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। गाइस तभी हम देखते हैं कि उधर जेन आ चुका है। तभी ये दोनों लड़ाई करना शुरू करता है एंड इधर जैसे शिरायुकी जेन को देखती है वो बहुत ज्यादा खुश होती है एंड हैरान भी होती है कि जेन इधर आ चुकी है। तभी हम देखते हैं कि जेन इस बंदे को तलवार की मदद से मार के बहुत ज्यादा दूर फेंक देता है। इधर जेन शिरायुकी को कहती है कि तुम ठीक तो हो ना, लेकिन तभी ये बंदा हंसते हुए कहता है कि तुम आज बच गए क्योंकि तुम्हारे साथ एक गार्डियन भी है। ये लड़का कहता है कि मैंने सोचा था कि मैं तुम्हें सर्कस में दिखाऊंगा ताकि मुझे कुछ पैसा मिल सके। शिरायुकी कहती है तो अच्छा ये तुम्हारा प्लान था। तभी ये लड़का कहता है कि हाँ। ये लड़का फिर इन दोनों को कहता है दरअसल पहले मैं नोबेल था एंड ये जो मेंशन है ना ये मेरा ही था एंड अभी उसे छुप के रहना पड़ रहा है एक स्ट्रीट डॉग की तरह। ये लड़का आगे कहता है कि फैमिली नाम या फिर कोई स्टेटस ये एकदम डार्क नाइट की तरह होता है, एक क्षण में चला जाता है। ये घर भी बहुत ज्यादा ही खूबसूरत था पहले, लेकिन मैंने अब सोच लिया है कि मैं दोबारा से अमीर बन के रहूंगा एंड अमीर बनने के लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़ेगा मैं वो सब कुछ करूंगा। जेन कहता है कि तुम बिल्कुल चुप करो, तुम अपने फायदे के लिए शिरायुकी का इस्तेमाल करने वाले थे, ये बिल्कुल गलत बात है एंड मेरे रहते हुए शिरायुकी के साथ कभी भी गलत नहीं होने दूंगा मैं। जेन का ये बात सुन के शिरायुकी के आंखों में आंसू आ जाती है। इधर ये लड़का कहता है कि तुम ऐसा बात क्यों कर रहे हो, तुम उसका फादर हो क्या? लेकिन उसका ये बात सुन के जेन कहता है अब तुम मुझे मजबूर कर रहे हो तुम्हें मारने के लिए। जेन शिरायुकी से पूछती है क्या इधर वो अकेला था? तब शिरायुकी कहती है कि हाँ। इसलिए जेन कहता है कि चलो ठीक है, इसे हम लोग अपनी कैसल पे ले चलते हैं। इधर ये लड़का कहता है कि क्यों मुझे कैसल पे क्यों ले जा रहे हो तुम हो कौन? फिर जेन कहता है कि वो कौन है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि कुछ गार्ड मिलके इस बंदे को पकड़ के ले जा रहा था। तभी शिरायुकी आके उसे कुछ मेडिसिन देती है। इधर हमें दिखाया जाता है कि शिरायुकी जेन के साथ कुछ बातें करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जेन अपनी मुंह फुला के उससे बातें नहीं कर रहा था। इसलिए शिरायुकी कहती है क्या तुम मुझसे गुस्सा हो जेन? लेकिन जेन कहता है कि नहीं मैं कोई गुस्सा वगैरह नहीं हूँ। लेकिन शिरायुकी कहती है कि मुझे माफ कर देना, मैं आज से और भी ज्यादा सावधानी से रहूंगी। फिर वो जेन को अपनी तरफ खींचती है एंड कहती है कि तुम मेरे तरफ क्यों नहीं देख रहे हो। फिर वो जेन को कहती है कि मुझे रेस्क्यू करने के लिए शुक्रिया। फिर जेन उसके सर पे हाथ रख के कहती है कि कोई बात नहीं। एंड वो आगे कहता है कि मैं इस बात से गुस्सा नहीं हूँ, मैं बस सोच रहा था कि कसल की बाहर की दुनिया बहुत ज्यादा ही अलग है, मुझे और भी ज्यादा बहुत कुछ सीखना पड़ेगा ताकि मैं कसल की बाहर की दुनिया को भी बहुत अच्छे से सीख पाऊँ एंड इसे संभाल पाऊँ। जेन कहता है कि अब तुम किधर जाने वाले हो? तब शिरायुकी कहती है कि मैं किधर भी नहीं जाने वाली हूँ, मैं इधर रहने वाली हूँ इस शहर पे। जेन कहता है तुम जिधर भी रहो मैं तुम्हारे साथ मिलने के लिए जरूर आऊंगी। इधर जेन शिरायुकी के हाथ को पकड़ लेती है एंड वो कहते हैं कि मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ कि तुम ठीक हो। इधर शिरायुकी अपने मन में सोचती है मैं यहाँ पे हूँ उस कंट्री पे जिसने मैंने चूज किया है, जिधर मैं रहना चाहती हूँ। अगर मेरे लाइफ में दोबारा से कोई संकट आएगी तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसे हटा सकूँ, अगर वो नहीं हटे तो मुझे पता है कि मैं वापस जा सकती हूँ। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी सो रही थी, अचानक से उसकी नींद टूट जाती है एंड वो देखते हैं कि उसके सामने वो फ्रॉम है। दरअसल ये वो फ्रॉम है जो उस शॉपकीपर ने शिरायुकी को दी थी। शिरायुकी कहती है कि ये जगह बिल्कुल परफेक्ट है, जो मैं चाहती थी वही इस जगह है और मेरी डिसीजन बिल्कुल सही था। एंड अगले सीन में देखा जाता है कि शिरायुकी कासल के सामने आ जाती है। शिरायुकी देखती है कि अंदर एक आदमी जा रहा था एंड वो गार्ड को कुछ दे रही थी। तब शिरायुकी गार्ड से पूछती है कि ये क्या है। तब ये गार्ड कहता है कि दरअसल ये आईडी प्रूफ का काम करता है। शिरायुकी कहती है कि मेरे पास तो कोई आईडी प्रूफ नहीं है। तब ये गार्ड कहता है कि प्रिंस ने आपको अप्रूव किया है, आपके लिए कोई आईडी प्रूफ की जरूरत नहीं है। अगले सीन में दिखाया जाता है कि एक आदमी प्रिंस के साथ मिलने के लिए उधर आया हुआ है, लेकिन गार्ड उसे रोक लेता है एंड कहता है कि प्रिंस के साथ कोई और मिलने के लिए पहले आया हुआ है। तब ये आदमी शिरायुकी को नोटिस कर लेता है एंड वो कहता है कि अच्छा ये मुझे देखना पड़ेगा सही से कि ये प्रिंस के साथ दोस्ती करने के लायक है भी नहीं है। इधर मित्सुहिडे शिरायुकी को कहती है जेन ऑफिशियल काम के लिए गया था एंड वापस आते टाइम हम देखते हैं कि वो बहुत ही अजीब सा बिहेव कर रहा है। शिरायुकी कहती है क्या जेन को डिप्रेशन हुआ है? मित्सुहिडे कहता है कि नहीं ऐसा कोई बात नहीं है, दरअसल वो बच्चों की तरह हरकत कर रहा है। इधर हमें दिखाया जाता है कि मित्सुहिडे दरवाजा खोलता है एंड इधर शिरायुकी झांक के देखती है जेन अंदर बैठ के काम कर रहा था एंड उसे देख के लग रहा था कि वो बहुत ज्यादा दुखी है। इधर जैसे ये दोनों अंदर आता है जेन शिरायुकी को देख के एकदम थोड़ा सा डरावना सा वॉइस से कहता है शिरायुकी क्या तुम हो, क्या मैं सपना देख रहा हूँ? शिरायुकी कहती है कि नहीं नहीं ये कोई सपना नहीं है, मैं सच में इधर आई हूँ। तब मित्सुहिडे कहता है कि दरअसल जेन आजकल सोते हुए तुम्हारे नाम लेता है। ये बात सुन के जेन बहुत ज्यादा शर्माने लगती है, कहती है कि दरअसल ऐसे कोई बात नहीं है शिरायुकी, मुझे ये शिरायुकी नाम पसंद है इसीलिए मैं लेता हूँ। इधर शिरायुकी कहती है कि अच्छा अगर सब कुछ सही है तो मुझे अब वापस घर जाना चाहिए। तभी जेन अचानक से खड़ा हो जाता है एंड वो मित्सुहिडे एंड किकी को कहता है कि तुम दोनों ने ये बिल्कुल भी सही नहीं किया। तो हम देखते हैं कि मित्सुहिडे एंड किकी दोनों हंसने लगती है। अब अगले सीन हमें दिखा जाता है कि ये दोनों बैठ के बातें कर रहा होता है। इधर शिरायुकी कहती है जेन तुम तो बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो। तब जेन कहता है कि ऐसे कोई बात नहीं है, दरअसल मैं उन सब प्रिंस में नहीं आना चाहता हूँ जो कि बहुत ज्यादा कमजोर है। शिरायुकी कहती है इसीलिए तुम इतना ज्यादा मेहनत कर रहे हो। जेन कहता है कि हाँ मैं मेरे कंट्री को बहुत ज्यादा बढ़ाना चाहती हूँ ताकि वो बहुत ज्यादा तरक्की करे। तभी हम देखते हैं कि जेन को थोड़ा थोड़ा नींद आने लगता है। इसी कारण शिरायुकी कहती है कि एक काम करो तुम सो जाओ। तब जेन कहता है हाँ मैं सो तो जाऊंगा, क्या तुम इधर रहोगे मेरे पास बैठ के? तब इधर हम देखते हैं कि शिरायुकी जेन को सुला देती है एंड उधर बैठी रहती है। इधर हम देखते हैं कि कोई एक लड़का शिरायुकी एंड जेन के ऊपर दूरबीन से नजर रख रहा होता है। कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जिधर जेन का अब नींद टूट चुका है एंड वो देखता है कि वो कमरे में बस अकेला है। तभी उधर किकी आ जाती है। किकी कहती है कि शिरायुकी तो कुछ देर पहले ही अपने घर वापस चली गई है। ये बात सुन के जेन थोड़ा सा उदास हो जाता है। तभी हम देखते हैं कि उधर वो वाला आदमी आ जाता है एंड वो कहता है कि प्रिंस आप किसी भी बाहर वाले से ऐसे नहीं मिल सकते हो, इससे आपकी सुरक्षा में खतरा हो सकता है। तभी जेन कहता है कि नहीं शिरायुकी अलग है, वो कॉमन पीपल नहीं है। तब वो आदमी कहता है कि तो फिर ठीक है मुझे उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करने दो। लेकिन जेन कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, आप शिरायुकी से जब भी मिलोगे ना आपको पता चल जाएगा कि शिरायुकी कितनी अच्छी है। लेकिन ये आदमी किसी भी तरीके से जेन के बात को नहीं मान रहा था, उल्टा कहता है कि आपको इस दोस्ती से क्या ही मिलेगा, उल्टा आपका रेपुटेशन खराब होगा। तभी जेन कहता है कि अच्छा तो तुम नॉर्मल लड़कियों को ऐसे एक्सपेक्ट करते हो। तब वो आदमी कहता है कि ऐसा कोई बात नहीं है, जब मैंने उसे थोड़ा सा अच्छे से देखा तो मुझे ऐसा कोई खास बात नहीं दिखाई। तब जेन कहता है कि हाँ तुम उसको ऐसे देख रहे थे इसी कारण तुमने उसकी अच्छाई को नहीं देख पाया। तब ये आदमी कहता है कि प्रिंस मैं आपके साथ खेलने के लिए नहीं आया हूँ। तब जेन कहता है कि ठीक है तो फिर आप जा सकते हो। ये बात सुन के ये आदमी थोड़ा सा हैरान हो जाता है। फिर वो आदमी उधर से चला जाता है। तब हम देखते हैं कि जेन ये सारे बात को कहने के बाद थोड़ा सा उदास हो जाता है। इधर हमें दिखाया जाता है कि ये आदमी एक लड़के के पास आता है एंड कहता है कि प्रिंस को बिना पता चले हमें ये काम करना होगा। तब ये लड़का कहता है कि ठीक है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि शिरायुकी कुछ हब्स को ढूंढ रही होती है, लेकिन वो अपनी बैग को जैसे चेक करती है वो देखती है कि उसके अंदर उसका डायरी नहीं है। इसीलिए वो सोचती है कि अब मुझे वापस जाके मेरी डायरी वापस लानी पड़ेगी। फिर हमें देखा जाता है कि वो वाला लड़का इन दोनों गार्ड के सामने आ जाता है एंड उसे एक नोटिस दिखाता है एंड कहता है कि प्रिंस ने मना किया उस लाल बालों वाली लड़की को इधर घुसने के लिए, लेकिन ये दोनों सैनिक मानने के लिए तैयार ही नहीं था, लेकिन उसे आखिरकार मानना पड़ा। फिर इधर हमें दिखा जाता है कि शिरायुकी छुप छुप के ये सारे चीज को देख रही थी। इधर शिरायुकी जाते हुए सोचती है कि मुझे किसी भी हालत में जेन के साथ मुलाकात करनी होगी। फिर हम देखते हैं कि शिरायुकी पीछे एक गेट की मदद से कैसल के अंदर घुस जाती है, लेकिन शिरायुकी को जाते हुए वो वाला लड़का देख लेता है। इधर शिरायुकी बहुत ही छुप छुप के जा रही थी ताकि उसे कोई देख ना पाए। तभी शिरायुकी के सामने 2-3 गार्ड आ जाता है एंड ये गार्ड शिरायुकी को कुछ नहीं कहता है। तभी शिरायुकी को पता चलता है कि ये दरअसल कोई साजिश है एंड इसी कारण वो भागते हुए जेन की तरफ जा रही थी। इधर हम देखते हैं कि शिरायुकी भागते भागते नीचे गिर जाती है एंड वो कहती है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कोई टेस्ट जैसा है, अगर ये कोई टेस्ट भी होगा ना तो मैं इसे जरूर पास करूंगी। लेकिन तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी के सामने एक एरो आके लगती है। शिरायुकी बहुत ज्यादा हैरान हो जाती है कि ये अभी हुआ क्या। तभी शिरायुकी देखती है कि उस एरो में लिखी थी कि तुम आज से प्रिंस का गेस्ट नहीं हो एंड तुम्हें वार्निंग किया जा रहा है। ये बात पढ़ के शिरायुकी एकदम कंफर्म हो जाती है कि कोई तो है जो नहीं चाहता है कि मैं प्रिंस से मिलूं। अभी हम देखते हैं कि शिरायुकी उस तीर को लेके उधर से भागने लगती है। ये देखिए ये बंदा दोबारा से शॉक्ड हो जाता है कि इतना कुछ होने के बाद भी ये लड़की बिल्कुल भी नहीं डरी है। एंड गाइस मैं बता दूं इस लड़के का नाम है ओबी। इधर शिरायुकी बहुत ज्यादा तेज तेज भागते हुए जेन के पास जा रही थी। तभी ओबी कहता है कि ये तेज तेज जा रहा है एकदम सीधा, तो मेरे लिए काम बहुत ज्यादा आसान है। इसीलिए ओबी शिरायुकी के ऊपर कुनोई जैसे फेंकने वाले था तभी उधर जेन आ जाता है, इसीलिए ओबी रुक जाता है। तभी जेन कहता है क्या हुआ शिरायुकी, तुम इतना ज्यादा तेज तेज भागते हुए क्यों आ रहे हो, क्या हुआ? इधर शिरायुकी कहती है कि नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ है। तब जेन कहता है अच्छा तो उस एरो का क्या काम है। तब शिरायुकी कहती है अच्छा तो तुम्हें पता चल ही गया। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है इधर शिरायुकी एंड जेन बातें कर रहा होता है। जेन कहता है कि कैसल के अंदर तुम्हारे ऊपर कोई बोसे आक्रमण किया है एंड तुम ये बात मेरे से छुपाने की कोशिश कर रहे थे। शिरायुकी कहती है कि दरअसल पहले मैं थोड़ा सा डर चुकी थी एंड बहुत ज्यादा गुस्से में थी, मैं चाहती थी कि मैं तुमसे मिलके इस विषय में बात करूं एंड सबसे पहले मैं ये चाहती थी कि मैं उस इंसान से मिलूं जो कि ये नहीं चाहता कि मैं तुमसे ना मिलूं। जेन कहता है कि मैं थोड़ा सा ज्यादा गुस्से में आ चुका था इसलिए मुझे माफ कर देना, लेकिन अगली बार मैं तुम्हारे लिए वेट करूंगा एंड तुम मुझे ये बता करो कि तुम कोई गलत चीज नहीं करोगी। इधर हमें जेन को दिखाया जाता है जो कि किकी एंड मित्सुहिडो के पास आता है एंड कहता है कि मुझे तुम दोनों से कुछ काम है। एंड इधर हमें उस आदमी को दिखाया जाता है जो कि कुछ काम कर रहा था एंड इधर शिरायुकी उस बारे में सोच रही थी। तभी उधर ये वाला आदमी आ जाता है एंड ये आदमी आके शिरायुकी को कहता है कि तुम इधर क्या कर रहे हो, तुम्हारे पास कोई आईडी कार्ड है? इस आदमी का बातें सुनकर शिरायुकी को एकदम कंफर्म हो जाता है कि यही वो आदमी है जो कि नहीं चाहता है कि मैं जेन से मिलूं एंड उसके साथ दोस्ती बनाए रखूं। इधर शिरायुकी उसे बिना कुछ बोले आगे बढ़ने लगता है। इसी कारण ये आदमी अपनी तलवार को निकालता है एंड कहता है कि अगर तुम इधर काम नहीं करते हो तो तुम ऐसे इधर घूम नहीं सकते एंड इधर आ नहीं सकते हो। बट शिरायुकी कहती है कि मैं तुम्हारे इस तलवार से नहीं डरती हूँ। ये बोल के शिरायुकी आगे बढ़ने लगती है। इधर ये बुढ़ा आदमी परेशान हो चुका है कि भाई ये लड़की है कौन, किस चीज से ये लड़की तैयार हुई है, ये हारी नहीं मानती है। तभी इस आदमी को जेन की वो बात याद आता है जब जेन ने उसे कहा था कि शिरायुकी सबसे अलग है। इधर शिरायुकी इस आदमी की बहुत ज्यादा करीब आ जाता है। इसी कारण वो आदमी अपनी तलवार को घुसा लेता है। तभी उधर ओबी आ जाता है एंड तालियां बजाने लगता है। फिर ओबी शिरायुकी से कहता है कि तुमने तो तलवार से भी नहीं डरा एंड मैंने जो बो थ्रो किया था उससे भी तुमने नहीं डरा। इधर शिरायुकी कहती है कि तुम हो कौन? तब ओबी कहता है कि अब भागने का कोई रास्ता नहीं है, तो मैं सच सच बता देता हूँ, दरअसल मैंने सब कुछ किया है। लेकिन तभी ये बुढ़ा आदमी कहता है दरअसल असल कल्पित तो मैं हूँ, दरअसल मैं प्रिंस को प्रोटेक्ट करना चाहता था किसी अनजान बाहर वाले से। तभी हम देखते हैं कि उधर जेन भी आ जाता है। जेन को देख के ये आदमी बहुत ज्यादा चौंक जाता है। इधर जेन कहता है कि क्या तुमने ये सब मेरे को प्रोटेक्ट करने के लिए किया था? तब वो आदमी कहता है कि हाँ। तब जेन कहता है कि ये तो मैंने पहले ही सुन लिया है, कोई बात नहीं। इधर शिरायुकी जेन को जेन नाम से बुलाता है एंड ये बात सुन के ये आदमी भड़क जाता है एंड कहता है कि तुम प्रिंस को ऐसे उसके नाम से नहीं बुला सकते हो। तब जेन कहता है अरे नहीं नहीं, मैंने उसे अलाउड किया है, कोई बात नहीं, एंड हमें कभी कभी बाहर के इंसानों से भी मिलना चाहिए। तब वो आदमी कहता है कि ठीक है, ये बोल के उधर से चला जाता है। इधर वो भी कहता है कि चलो सब कुछ सही हो गया, लेकिन जेन आके उसके कॉलर को पकड़ लेता है एंड कहता है कि मैं तुम्हारे ऊपर कड़ी नजर रखने वाला हूँ, अगर तुम दोबारा से शिरायुकी के ऊपर कुछ करने वाले हो ना तो मैं तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा देने वाला हूँ। वो भी कहता है कि नहीं नहीं, मैं कुछ नहीं करने वाला इस लड़की को, क्योंकि ये लड़की मेरे को पसंद है एंड साथ साथ ये लड़की बहुत ज्यादा साहसी एंड हिम्मत वाली है। वो भी कहता है कि मैं आपको हर तरीके से मदद करूंगी मास्टर। एंड ये बात सुन के जेन बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है। जेन उसे नीचे फेंक देता है, लेकिन हम लोग देखते हैं कि वो भी बहुत ही आसानी से नीचे लैंड कर जाता है। लेकिन नीचे मित्सुहिडे एंड किकी खड़ा था। जेन कहता है कि इसके ऊपर कड़ी से कड़ी नजर रखना। शिरायुकी कहती है जेन क्या ये सही रहेगी? जेन कहता है कि हाँ ये बिल्कुल सही रहेगा। इधर किकी कहती है चलो हमारे साथ। तब वो भी कहता है कि किकी आप जिधर जाओगे मैं आपकी पीछे पीछे आ जाऊंगी। इधर हमें शिरायुकी को दिखाई जाती है जो कि जेन की तरफ देख रही थी। फिर वो फॉर्म को निकालती है एंड वो जेन को देती है एंड वो कहती है कि अगर मैं ये पास कर जाऊँ तो मैं खुद के दम से आइडेंटिटी कार्ड लूंगी एंड उसकी मदद से मैं कैसल में आ जा सकूंगी। इधर शिरायुकी अपने मन में सोचती है कि इधर कोई है जिसके साथ मुझे टाइम बिताना है। जेन कहता है कि ये तो बहुत ही अच्छी बात है, चलो अब से हम दोनों एक ही टीम में है। इधर शिरायुकी अपने मन में सोचती है कि इन सभी चीजों से ही तो मुझे होप मिलती है। अगले सीन में हमें इस लड़के को दिखाया जाता है। गाइस आप लोगों को याद होगा कि ये लड़का इस शहर का बेस्ट हर्बलिस्ट है एंड इधर एक लड़की बैठी हुई थी। ये लड़की इसको रियू रियू कह के बुला रहा था। इसका मतलब हमें पता चलता है कि इस लड़के का नाम है रियू। ये लड़की कहती है क्या मैं देख सकता हूँ तुम्हारे हाथ में जो पेपर है? तब हम देखते हैं कि रियू उसे वो वाला पेपर दे देता है एंड ये लड़की पहले उस पेपर को पढ़ती है, फिर उसके बाजू में और एक लड़का था उसे वो पेपर दे देती है एंड कहती है देखो ये कितना कमाल का है। अगले सीन में हमें जेन को दिखाया जाता है जो कि उधर खड़े होके एक बोर्ड को पढ़ रहा होता है। दरअसल उस बोर्ड में एग्जाम के बारे में लिखा हुआ था एंड ये चीज देख के मित्सुहिडे जेन को चिढ़ाने लगता है। अगले सीन में हमें शिरायुकी को दिखाई जाती है जो कि उधर ही आ रही थी एंड आते टाइम उसे एक गार्डन टाइप का चीज मिलता है जिधर वो इधर उधर घूमने लगती है एंड तभी वो नोटिस करती है कि उधर रियू भी है एंड रियू को देख के वो याद आ जाता है कि अरे ये तो वही लड़का है जो कि फेमस है इस शहर में। तभी शिरायुकी ये भी नोटिस करती है कि रियू उधर बैठ के हब्स के बारे में पता कर रहा था। शिरायुकी कहती है अच्छा इसमें तो एक हब्स अभी भी कम है एंड ये बात रियू सुन लेता है एंड रियू शिरायुकी को देखने लगता है। शिरायुकी को देख के रियू को एकदम रेड कलर का एक ब्यूटीफुल सा फूल के बारे में याद आता है एंड वो शर्माने लगता है। इधर शिरायुकी उसे माफी मांगने लगता है, लेकिन लड़का कहता है कि कोई बात नहीं। फिर हम देखते हैं कि शिरायुकी एंड ये बच्चा दोनों बैठ के कुछ देर तक बातें करता है। फिर बच्चा उधर से चला जाता है। इधर शिरायुकी अपने मन में सोचती है कि काश मुझे भी इधर काम करने का मौका मिल जाए। अगले दिन हम देखते हैं कि जेन उधर आ चुका है। जेन शिरायुकी को एग्जाम के लिए ऑल the best कहता है। अगले दिन हमें देखा जाता है कि अब शिरायुकी का एग्जाम शुरू हो चुका है। इधर हमें ओबी को दिखा जाता है जो कि बैठ के किसी को देख रहा होता है एंड तभी हम देखते हैं कि उधर से शिरायुकी जा रही थी एंड उसे ही ओबी देख रहा था एंड इधर जेन बैठ के शिरायुकी के बारे में ही सोच रहा होता है। फिर जेन नोटिस करता है कि उधर लाइट जल रहा होता है, इसी कारण वो लाइट को जैसे बंद करने के लिए जाता है वो उधर छुप के एक चीज को देखने लगता है। दरअसल उधर शिरायुकी थी एंड शिरायुकी बहुत ज्यादा मेहनत कर रही थी अपनी काम को लेके। इधर जेन नोटिस करता है कि शायद उधर कोई आ रहा है, इसी कारण वो झपक से अंदर आ जाता है, दरवाजे को बंद कर देता है। शिरायुकी कहती है कि तुम इधर क्या कर रहे हो जेन? जेन कहता है कि नहीं नहीं, मैं तो बस इधर टहल रहा था। तभी हम देखते हैं कि बाहर से कोई दरवाजा बंद करके चला जाता है, इसी कारण जेन बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है और दरवाजा खोलने की कोशिश करता है लेकिन वो खोल नहीं पाता है। आखिर में जेन थकर के उधर बैठ जाता है। जेन कहता है शिरायुकी तुम सही से नींद तो ले रहे हो ना? शिरायुकी कहते हैं कि हाँ मैं थोड़ा बहुत सो रहा हूँ क्योंकि मैं इस एग्जाम को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ, इसी कारण मेरे को नींद नहीं आ रही है। तभी शिरायुकी नोटिस करती है कि एक पौधे को जिधर उसकी फूल बहुत ज्यादा मुरझाने वाली रहती है। शिरायुकी कहती है कि ये तो होना नहीं चाहिए, ऐसा क्यों हो रही है? फिर शिरायुकी उधर से पानी लेकर टेस्ट करती है देखती है कि पानी बहुत ज्यादा मीठा है। शिरायुकी कहती है कि इस पानी के अंदर जहर है। ये बात सुनकर जेन कहते हैं क्या जहर? शिरायुकी कहती है कि तुम शांति से बैठ जाओ, मैं बताता हूँ, दरअसल ये जहर इंसानों के लिए नहीं है। जेन कहता है कि ठीक है तुम मुझे सब कुछ एकदम क्लियर करके बताओ कि इधर चल क्या रहा है। शिरायुकी कहती है कि इधर के आसपास सारे पौधे एकदम सही है, मेरे को लगता है कि इधर कोई एक पौधा है जिसे गलत तरीके से उगाया जा रहा है, इस कारण उसकी वजह से ये जहर तैयार हो रही है। तब शिरायुकी एक पेड़ को चेक करती है एंड नोटिस करती है कि इस पेड़ में बहुत ज्यादा मिठास है। शिरायुकी जेन को कहती है दरअसल इस पेड़ में गड़बड़ है, इस पेड़ को किसी ने गलत तरीके से उगाया है, इसी कारण ये जहर तैयार हुई है। शिरायुकी कहती है जेन तुम जाके पानी को बंद कर दो, मैं इन सारे पौधों को उठा के फेंक दूंगी, नहीं तो इसकी मदद से बाकी के जो सारे पेड़ है ना वो भी खराब हो जाएगी। जेन कहता है बट अगर तुम ये सब करोगे तो शायद तुम्हारा जो है मार्क्स पे इफेक्ट पड़ सकता है। शिरायुकी कहती है कि कोई बात नहीं, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ती है, जब तक तुम मेरे साथ हो तब तक मुझे कोई डर नहीं है। ये बात सुन के जेन को पुराने दिन की बातें याद आने लगा है। इधर जेन कहता है कि ठीक है मैं तुम्हारी मदद करूंगा। फिर हम देखते हैं कि जेन एंड शिरायुकी दोनों मिलकर बहुत ज्यादा मेहनत करता है एंड आखिरकार सब कुछ सही से लगा देता है। तब हम देखते हैं कि उधर वो लेडी आ जाती है। ये लेडी बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है क्योंकि उधर बेचारा जेन एकदम आदमरा होकर पड़ा हुआ था। फिर शिरायुकी उनको सब कुछ सच सच बता देता है कि क्या क्या हुआ था इधर। ये लेडी कहती है कि तुम्हें इस चीज के बारे में पता चल गई थी एंड तुम दोनों ने मिलकर ये सही किया, वाह बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन तुमने इस काम में प्रिंस की मदद ली है। शिरायुकी कहती है कि ऐसी बात नहीं है, दरअसल ये पौधे तो जेन की भी सुरक्षा करेगी फ्यूचर में। जेन कहता है कि आप गलत मत समझिए, मैं इधर मेरी मर्जी से आई थी एंड शिरायुकी की किसी कंपटीटर ने ये दरवाजा भी बंद कर दिया था ताकि शिरायुकी इधर से बाहर ना जा सके और उसका एग्जाम कैंसिल हो जाए। ये बात सुनकर लेडी कहती है कि ठीक है, मैं इस बारे में बहुत ही अच्छे से इन्वेस्टिगेशन करूंगी। ये लेडी आगे कहती है कि प्रिंस अगर एक बार आपने मुझे बता दिया होता तो मैं तो ऐसे ही इसको हर्बलिस्ट के रूप में रख लेता। लेकिन जेन कहता है शिरायुकी ऐसे नहीं है, शिरायुकी खुद के दम पे ये काम करना चाहता था क्योंकि वो सेल्फ इंडिपेंडेंट है एंड मैंने अगर ये सब किया होता तो शिरायुकी मेरे ऊपर गुस्सा हो जाती। ये बात सुन के ये लेडी हंसने लगती है। ये लेडी कहती है कि शिरायुकी तुमने बहुत ही अच्छी काम की है, इसलिए तुम सिलेक्ट होते हो इधर काम करने के लिए। ये लेडी आगे कहती है कि तुमने जो ये पेड़ पौधे को उठा के दोबारा से लगाया ना, ये रियू का ही प्लान था, रियू ने ऐसे ही टेस्ट को डिजाइन किया था। ये बात सुन के थोड़ा सा शॉक्ड हो जाती है शिरायुकी। शिरायुकी कहती है कि रियू ने किया ये सब। ये लेडी कहती है अच्छा तो तुम रियो को पहले से जानते हो, ठीक है फिर तुम रियो का सुपरवाइजर हो आज से। तब हम देखते हैं कि ये लेडी शिरायुकी को लेके रियू के कमरे पे चला जाता है जिधर रियू काम कर रहा होता है। इधर पहले तो शिरायुकी उसे रियू सर रियू सर कह के बुला रहा होता है, लेकिन ये लड़का कहता है मैं छोटा हूँ, आप मुझे सर मत बुलाओ। एंड ये बात सुन के शिरायुकी थोड़ा सा मुस्कुराती है। इधर हम देखते हैं कि शिरायुकी उसे कुछ हर्ब्स गिफ्ट करती है एंड ये चीज देख के रियू खुश हो जाता है। रियू कहता है तो तुम्हें पता था कि मुझे कौन सा हर्ब्स चाहिए। फिर हम देखते हैं कि रियू इन हर्ब्स से उधर मेडिसिन बनाने लगता है एंड इसे बनाते हुए शिरायुकी देखने लगती है। तभी हम देखते हैं कि उधर एक आदमी आ जाता है जिधर उधर रियू को देख के आदमी कहता है कि मैं तुम्हारा औषधि लेना नहीं चाहता हूँ। ये बात सुन के रियू उधर से चला जाता है, लेकिन शिरायुकी कहती है कि तुम ऐसे क्यों बोल रहे हो। तभी आदमी कहता है कि क्योंकि ये अभी भी बच्चा है एंड ये तरह तरह की औषधि मेरे ऊपर प्रयोग करेगी जो कि मैं नहीं चाहता हूँ। ये बात सुनकर शिरायुकी बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है। शिरायुकी कहती है कि वो कभी भी ऐसा नहीं करने वाली है एंड आप अगर उसका औषधि नहीं चाहिए तो इधर आते क्यों हो, इधर मत आया करो। शिरायुकी का ऐसा गुस्सा देख के ये आदमी बहुत ज्यादा डर जाता है। फिर हम इधर देखते हैं कि शिरायुकी उधर आ जाती है जिधर रियू बैठ के काम कर रहा होता है दोबारा से। इधर रियू शिरायुकी को देख के कहती है कि तुम्हें इस बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन शिरायुकी कहता है तुम बिल्कुल बेवकूफ हो। ये बात सुन के रियू बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है। तभी हम देखते हैं कि उधर जेन आ जाता है। जेन रियू को बुलाता है अपने पास। इधर हम देखते हैं कि रियू एंड जेन बैठ के बातें कर रहा होता है जिधर रियू कहती है कि वो मेरे ऊपर गुस्सा थी क्योंकि मैं लोगों को नहीं समझ पाता हूँ। तब जेन कहता है कि ऐसा कोई बात नहीं है, शिरायुकी गुस्सा नहीं है तुम्हारे ऊपर, शिरायुकी बहुत ही अच्छी है एंड एक एडवाइस देना चाहूंगी मैं, अगर तुम्हें लगता है कि वो तुम्हारे ऊपर गुस्सा है तो तुम उससे सीधा जाके पूछ लो। तभी हम देखते हैं कि ये बोल के जेन उधर से चला जाता है। इस तरह में देखा जाता है कि शिरायुकी अपने काम कर रहा होता है। तभी उधर वो लेडी आ जाती है एंड उसे एक डायरी देती है। वो लेडी कहती है कि इस डायरी में जेन को जो जो बीमारी हुआ था वो सबके बारे में इधर लिखा हुआ है, तुम सही से ये देख लो, पढ़ लो एंड समझ लो ताकि तुम्हें बहुत ही आसानी हो जेन की ये सारे बीमारी को ठीक करने के लिए। इधर शिरायुकी उस डायरी को पढ़ने लगता है ना, बहुत ज्यादा चौंक जाती है क्योंकि जेन को बहुत बार जहर दिया गया था एंड उसको बहुत ही अलग अलग तरीके का बीमारी भी है। तभी उसको वो बात दिया जाता है जब उससे जेन ने कहा था कि मुझे पॉइजन की आदत है क्योंकि जेन को बार बार पॉइजन दिया गया था। इधर शिरायुकी ये सारी चीज देख के बहुत ज्यादा रोने लगती है। तभी हम देखते हैं कि रियू चुप चुप के शिरायुकी को देख रही थी एंड नोटिस कर लेती है कि शिरायुकी रो रही है। इसी कारण वो दौड़ के जेन के पास जाता है एंड जेन को सब कुछ बता देता है एंड ये चीज देख के जेन बहुत ज्यादा शॉक्ड होता है। फिर हम देखते हैं कि जेन एकदम शिरायुकी के पास चला जाता है। जेन कहता है लगता है तुमने मेरा मेडिकल रिपोर्ट पढ़ लिया है। ये बात सुन के शिरायुकी कहती है कि तुम्हें कैसे पता। अभी जेन कहता है क्योंकि मैं तुम्हें जानता हूँ। इधर हम देखते हैं कि जेन शिरायुकी को हक कर लेता है एंड कहता है मैं तुम्हारे साथ तब तक हूँ जब तक तुम चाहते हो। इस साइड हम देखते हैं कि रियू बहुत ज्यादा उदास है। इधर किकी एंड मित्सुरे कोशिश कर रहा था कि उसे चीयर अप कर पाए लेकिन ये दोनों कर नहीं पा रहा था। तभी उधर दौड़ते हुए शिरायुकी आ जाती है एंड किकी एंड मित्सुरे सब कुछ उसे बता देती है। इधर शिरायुकी उससे कहता है क्या हुआ, तुम इतना ज्यादा उदास क्यों हो? तब रियो कहती है क्योंकि मैंने तुम्हें रोते हुए देख लिया था, उसके बाद से मैं बहुत ज्यादा घबराया हुआ हूँ। शिरायुकी कहती है कि कोई बात नहीं, तुम ज्यादा चिंता मत करो एंड तुम मुझे मेरे नाम से बुलाओ। तभी हम देखते हैं कि रियो बहुत बार कोशिश करता है शिरायुकी का उसका नाम लेने के लिए, लेकिन वो शर्माने लगता है। लेकिन फाइनली वो शिरायुकी का उसके नाम से बुलाता है। ये बात सुनकर शिरायुकी बहुत ज्यादा खुश हो जाती है एंड कहती है कि हाँ यही मेरी नाम है। शिरायुकी रियो को thank you कहती है इधर तक दौड़ के आने के लिए। अब अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि सभी लोग घोड़े में बैठ के जा रहा होता है, जिधर मित्सुहिडे शिरायुकी को कहती है कि हमें माफ कर देना क्योंकि हम तुम्हें ले जा रहे हैं। तब शिरायुकी कहती है कि इस माफी मांगने वाली कोई बात नहीं है, ये तो मेरा काम है एंड इससे मेरा घूमने का जो शौक है ना वो भी पूरा हो जाएगी। शिरायुकी जेन से कहती है किधर जा रहे हो, कोई जरूरी काम है क्या? जेन कहता है कि नहीं नहीं जरूरी काम नहीं है, बस थोड़ा सा इंस्पेक्शन करना है। उसके बाद हम देखते हैं कि शिरायुकी को एक जगह पे ड्रॉप कर देता है ये लोग जिधर शिरायुकी को जाना था। फिर ये लोग आगे चला जाता है जिधर इन लोगों को जाना था। अभी हम देखते हैं कि उधर एक बच्चा दौड़ते हुए आके नीचे गिर जाता है एंड जेन को देख के कहता है कि your highness आप इधर क्या कर रहे हो? तभी हम देखते हैं कि उधर ओबी आ चुका है। ओबी कहता है कि इधर सभी लोग अभी सो रहा है। जेन कहता है कि हम इधर आए इंस्पेक्शन करने के लिए क्योंकि हमें एक खबर मिला था। तभी हम देखते हैं कि वो लोग उधर जाने लगता है, लेकिन ये बच्चा कहता है कि your highness आप उधर नहीं जा सकते हो क्योंकि उधर एक बैड इविल है। अभी जेन उधर पहुंच जाता है, देखता है कि उधर सभी लोग लेटा हुआ है। तब ये लड़का कहता है ये सब 3 वीक पहले शुरू हुआ था, धीरे धीरे सभी लोग एकदम कमजोर हो चुके हैं एंड इस हालत में आ चुके हैं। तब जेन कहता है कि तुम कैसे हो? तब ये लड़का कहता है कि इन सभी से मेरा हालत थोड़ा सा अच्छा है। जेन कहता है कि ठीक है मैं इधर आसपास थोड़ा सा घूम लेता हूँ, लेकिन ये लड़का कहता है कि नहीं your highness अगर आपको ये बीमारी हो जाए तो क्या होगा? लेकिन तब वो कहता है कोई बात नहीं, मैं सब कुछ संभाल लूंगा, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया। जेन किकी को कहता है कि हमें सनसेट से पहले वापस जाना है, इससे पहले हमें इधर थोड़ा सा छानबीन करना होगा। इधर वो भी कहता है कि ये तो बहुत ज्यादा रिस्की है, लेकिन हम लोग देखते हैं कि सभी लोग उसको इग्नोर मार के उधर से चला जाता है। तो हम देखते हैं कि ये लोग इधर बहुत कुछ छानबीन करने के बाद इसे कुछ नहीं मिलता है। फिर ये लोग इस बारे में बातें कर रहा होता है। तभी किकी कहती है कि एक काम करते हैं, शिरायुकी को इधर ले आते हैं, वो इन लोगों की थोड़ा सा मदद कर देगी श्वास ठीक होने में। तभी जेन कहता है मित्सुहिडे आप जाओ एंड जाके शिरायुकी को ले आओ। एंड उधर देखते हैं कि मित्सुहिडे चला जाता है शिरायुकी को लाने के लिए। अगले सीन में हम देखते हैं कि शिरायुकी उधर आ चुकी है एंड वो इस बच्चे का मरहम पट्टी करने लगता है। तब वो बच्चे से पूछती है कि तुम्हें और कुछ पता है क्या इस बारे में? लेकिन ये बच्चा कहता है कि नहीं मुझे और कुछ नहीं पता है, मैं तो बस बाहर रहता था। तब हम देखते हैं कि शिरायुकी जेन के पास दौड़ कर जाती है एंड कहती है कि जेन तुम बाहर जाके थोड़ा सा सांस ले आओ। जेन कहता है कि नहीं मैं ऐसा ही ठीक हूँ, मैं बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है। तब वो कहता है कि बहाने कम करो और जल्दी जल्दी जाओ। जेन कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ के कहीं नहीं जाने वाला हूँ। शिरायुकी कहती है कि मैं मेरी पूरी कोशिश करूंगी कि इन लोगों की मदद कर पाऊँ, लेकिन तुम तो बाहर जाकर थोड़ा सा सांस ले आओ। बट जेन उसकी बात नहीं मान रही थी। तभी हम देखते हैं कि उधर मित्सुहिडे आ जाता है। मित्सुहिडे कहता है तुम्हें पता है ना तुम्हें शाम तक वापस जाना है। एंड ये बात सुनकर हम देखते हैं कि जेन मान जाता है उसके बात को। ये देख के शिरायुकी थोड़ा सा चौंक जाती है। इधर हम देखते हैं कि जेन बर्फ के ऊपर लेटा हुआ था। तब कहता है मित्सुहिडे कि तुम बहुत ज्यादा जिद्दी होने की अलग अलग कोशिश कर रहे थे। जेन कहता है कि हाँ मैं और क्या करूँ। मित्सुहिडे कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हें शिरायुकी का चिंता है, बट तुम्हें उस पर थोड़ा सा भरोसा करना चाहिए। जेन कहता है कि मैं भरोसा करता हूँ। एंड इन दोनों को ऊपर से किकी एंड ओबी बैठ के देख रहा होता है। अगले दिन हम देखते हैं कि शिरायुकी इधर आग जला रही होती है एंड बैठ के ये सब सोच रही होती है कि इन लोगों ने सब कुछ इधर ढूंढ लिया लेकिन उन लोगों को कुछ नहीं मिला, लेकिन फिर ये बीमारी फैल कैसे रही है। तब हम देखते हैं कि अचानक से शिरायुकी को सब कुछ धुंधला धुंधला दिखने लगती है। शिरायुकी कहती है कि अच्छा तो फिर ये लोकल में काम करता है। तब वो शिरायुकी उस बच्चे को कहता है तुम ज्यादातर टाइम बाहर रहते थे, इसी कारण तुम्हें ये ज्यादा इफेक्ट नहीं कर पाया, इसका मतलब इधर ऐसा कुछ है जो सभी को इफेक्ट कर रहा है। तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी एक चीज नोटिस करता है कि सभी लोग आग के बहुत ज्यादा करीब है एंड इस आग की मदद से ये सारे कुछ फैल रहा है। शिरायुकी सोचती है कि अच्छा इस आग के अंदर जो लकड़ी है ना उसमें कुछ गड़बड़ है, इसकी मदद से ये बीमारी फैल रही है। तभी हम देखते हैं कि शिरायुकी जेन के पास आ जाती है, सब कुछ बता देती है। ये बात सुनकर जेन चौंक जाता है। ये बच्चा कहता है कि हमें माफ कर देना, दरअसल कुछ ट्रेडर ये लकड़ी इधर छोड़ गई थी फ्री में। इधर जेन नोटिस करती है कि शिरायुकी के हाथ में बहुत ज्यादा छाले पड़ चुकी है एंड उसे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ रही है। देखती है कि जेन एकदम उसके करीब चला जाता है शिरायुकी को एंड कहती है कि ठीक है तुम और कुछ देर इधर रुक सकते हो क्या, ताकि ये सोल्जर बहुत जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। फिर कुछ देर बाद हम देखते हैं कि सारे के सारे सोल्जर धीरे धीरे करके ठीक हो रहा होता है एंड इसे जेन देख रहा होता है खड़ा होकर। इधर जेन डिस्कस करने लगता है कि क्या तुम्हें पता होगा कि वो ट्रेडर अभी किधर रह रहा है। वो भी कहता है कि कोई बात नहीं, मैं ढूंढ देता हूँ आपके लिए। इधर वो भी उस ट्रेडर्स को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। इधर हम देखते हैं कि शिरायुकी थोड़ा सा लेट जाती है एंड सोचती है कि उसे क्या क्या काम करना चाहिए। तभी उधर जेन आ जाता है। शिरायुकी एकदम झटक से उठ जाती है। जेन कहता है कि देखो सारे के सारे सोल्जर कितना ज्यादा एक्टिव हो चुका है, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। ये बोल के जेन उधर से चला जाता है। शिरायुकी कहती है कि मैं बहुत ज्यादा आप थक चुका हूँ, मुझे थोड़ा सा सोना चाहिए। लेकिन वो कहती है कि नहीं, सोने से पहले मुझे एक टाइम का खाना बनाना है। तब हम देखते हैं कि उधर ओबी आ जाता है उन लोगों का पता लगा के। इधर ओबी नोटिस करता है कि शिरायुकी जाते जाते नीचे गिर जाती है। वो भी कहता है कि ये कर क्या रही है। शिरायुकी आप दोबारा से उठने लगते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि वो दोबारा से जैसे गिरने वाली थी तभी उधर ओबी आके उसे पकड़ लेती है। वो भी कहती है कि तुम इतना ज्यादा थके हुए क्यों लग रहे हो। तभी शिरायुकी कहती है कि नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ। वो भी कहता है कि चलो मैं ये बात जेन को नहीं बताऊंगा। तब शिरायुकी कहती है कि ठीक है तो फिर मैं वो एरो वाली बात भी किसी को नहीं बताऊंगी। शिरायुकी कहती है कि तुम प्लीज किसी को मत बताना, क्योंकि ये देखो सारे सोल्जर कितना ज्यादा खुश है, अगर सबको मेरे बारे में पता चल जाएगा तो वो लोग बहुत ज्यादा दुखी हो जाएगा। ये बोल के शिरायुकी उधर से चली जाती है। तो हम देखते हैं कि वो भी अपने मन में सोचती है कि मैं उसे बचाने के लिए क्यों आया। इधर हमें जेन को दिखाया जाता है जो कि देख रहा होता है उस ट्रेडर के हाइड आउट लोकेशन को एंड अपने सोल्जरों को कहता है कि तुम लोग सभी एकदम फिट एंड फाइन हो ना। अभी हम देखते हैं कि उधर वो लड़का आ जाता है एंड वो लड़का कहता है कि शिरायुकी दोबारा से खाना बनाने के लिए गई है। किकी कहती है कि दिन में 3 बैच बनाना पड़ता है उसको, एक एक बैच बनाने के लिए 8-8 घंटे लगता है। जेन कहता है इसका मतलब 24 घंटे वो काम कर रहा है, उसे सोने का भी कोई मौका नहीं मिल रहा है। तभी हम देखते हैं कि जेन शिरायुकी के पास जाती है एंड शिरायुकी को कहती है कि तुम इधर आके बैठो। शिरायुकी उधर जाती है एंड बैठ जाती है। जेन कहता है कि तुम अपने आंख 10 सेकंड के लिए बंद करो। इधर शिरायुकी को कुछ समझ नहीं आ रही थी, लेकिन वो जेन की बात मान लेती है। जैसे वो अपनी आंखों बंद करती है उधर सो जाती है। फिर जेन उसको सुला के उधर से बाहर आ जाती है। तभी उधर ओबी आ जाता है। ओबी कहता है कि मुझे मिल चुका है कि वो लोग किधर है। अगले दिन में उस ट्रेडर को ही दिखाया जाता है जो कि बैठ के बातें कर रहा होता है कि हमने कितनी आसानी से। तभी उधर जेन आ जाता है। जेन कहता है कि तुम लोगों ने स्वीकार कर लिया कि तुम लोगों ने धोखा दिया। ये लोग कहता है कि तुम हो कौन। तभी हम देखते हैं कि जेन बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है एंड उन लोगों के साथ फाइट करना शुरू करते हैं। फिर ये लोग मिलकर इन सभी को बहुत ही आसानी से हरा देता है। फिर सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया जाता है कि शिरायुकी का होश आ जाती है। तभी उधर जेन भी आ जाता है। जेन कहता है तुम मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हारे ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाया, तुम्हारा ख्याल नहीं रख पाया एंड साथ ही साथ तुम्हें मेरे ऊपर भरोसा भी करनी होगी। अगर तुम्हें कुछ परेशानी होगी तो तुम मुझे प्लीज बता देना, तुम मेरा इंस्पिरेशन हो। इधर शिरायुकी भी कहती है कि नहीं तुम मेरे इंस्पिरेशन हो। उसके बाद हम देखते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के हाथ को पकड़ के लैला मजनू की तरह एक दूसरे को देखने लगता है। अब हमें नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जिधर शिरायुकी एंड जेन एंड सभी के सभी लोग उधर से जाने लगता है, सभी को बाय बाय कहता है। इधर सभी सोल्जर भी उन लोगों को बाय बाय कहता है। अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि चीफ हर्बलिस्ट शिरायुकी को कहती है कि तुमने कल बहुत ज्यादा मेहनत किया है, इसी कारण तुम आज छुट्टी ले लो। इसी कारण शिरायुकी आज छुट्टी ले लेती है। शिरायुकी के जाने के बाद चीफ हर्बलिस्ट कहता है रियू से शायद शिरायुकी को प्रिंस आना के बारे में नहीं पता है। एंड इसी तरीके से इस एनिमे का पार्ट 1 खत्म हो जाता है। तो गाइस वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। एंड सेकंड पार्ट में इसका जो मेन तड़का है गाइस वो आने वाला है, तो उसके लिए कमेंट में मेरे को बताना कि आप लोगों को सेकंड पार्ट चाहिए या फिर नहीं। तो मिलते हैं और एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।